We can't imagine winter without orange, isn't it? November to February market में ऑरेंज बहुत ज़्यादा अवेलेबल रहता है एंड इस four to five month regular एक ऑरेंज हम लोगों के डाइट में ज़रूर रखना चाहिए, क्योंकि seasonal fruits not only good for our skin and hair but also it's good for our healthy body. But अक्सर हम लोग क्या करते हैं, ऑरेंज खाने के बाद इसकी छिलके को हम लोग फेंक देते हैं। आप भी ऐसे ही करते होंगे, है ना? है ना? बट इस वीडियो को देखने के बाद आप ऐसा नहीं करोगे, क्योंकि जितना गुण ऑरेंज में रहता है उतना ही गुण इसकी छिलके में भी रहता है। Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी आप कैसे कैसे ऑरेंज पील को यूज़ कर सकते हो for your beautiful skin, healthy body. तो फिर आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बहुत सारे फेस पैक में हम लोग Orange Peel Powder को यूज़ करते हैं, वो भी मार्केट से खरीद के, जहाँ की हम लोग ये बहुत ही आसानी से घर में ही बना सकते हैं एंड वो भी रेडीमेड Orange Peel Powder से हम लोगों को दस गुना ज़्यादा बेनिफिट मिल सकता है। तो फिर मार्केट से क्यों? तो फिर आइए पहले देख लेते हैं इस Orange Peel Powder को कैसे बहुत ही इजीली घर में हम लोग बना सकते हैं एंड उसके बाद देखते हैं इसको कैसे कैसे यूज़ करना है।
ऑरेंज को खाने के बाद ऑरेंज पील को फेंकने के जगह आपके पास ही रख दो एंड इसको सेवन डेज तक आपको धूप में ड्राई करना है अनटिल it become hard. थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में आप ऑरेंज पील को ड्राई करो तो आपको Orange Peel Powder भी ज़्यादा क्वांटिटी में मिलेगा। एंड मेक श्योर करें इसमें कोई मॉइस्चर ना हो, नहीं तो Orange Peel Powder ज़्यादा दिन तक अच्छा नहीं रहेगा। और क्या, इसको ग्राइंडर में ग्राइंड करो एंड आपका Orange Peel Powder is ready.
तो फिर आइए देख लेते हैं इस Orange Peel Powder को हम लोग कैसे कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो पहले यहाँ स्क्रबर बनाएंगे। स्क्रबर बनाने के लिए सबसे पहले Orange Peel Powder लेना है एंड इसमें थोड़ा सा आटा चाहिए एंड then इस स्क्रबर को मिक्सिंग के लिए हम लोग ऑरेंज जूस यूज़ करेंगे। आटा हम लोग यहाँ यूज़ कर रहे हैं इस स्क्रबिंग को थोड़ा सा बाइंडिंग देने के लिए, दैट्स इट.
अभी विंटर सीजन है तो ऑरेंज बहुत ज़्यादा अवेलेबल है मार्केट में, बट समर के टाइम हम लोग यहाँ क्यूकम्बर जूस और रोज़ वाटर भी यूज़ कर सकते हैं मिक्सिंग के लिए। Orange Peel Powder में जो ग्रैन्यूल्स होता है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है, तो इसीलिए सेंसिटिव स्किन और एक्ने प्रोन स्किन में भी इसको आसानी से आप स्क्रबिंग के लिए यूज़ कर सकते हो।
Orange Peel Powder में सिट्रिक एसिड है जो बहुत ही अच्छी तरीके से स्किन को एक्सफोलिएट करने में हेल्प करता है।
इस स्क्रबर को ऐसे ही फाइव टू सेवन मिनट्स तक हल्के हाथों से मसाज कर लीजिए।
एंड इसके बाद नॉर्मल पानी से आपकी फेस को वॉश कर लीजिए। सेकेंड, हम लोग यहाँ Orange Peel से ब्राइटनिंग फेस मास्क बनाएंगे। तो इस ब्राइटनिंग फेस मास्क बनाने के लिए आपको बस दो ही इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है, curd and orange peel powder. That's it. Mix it well. Orange peel powder में विटामिन सी पाया जाता है and we all know vitamin C बहुत ही अच्छा है skin से सन टैन को रिमूव करने में, skin को धीरे धीरे ब्राइटन करने में एंड skin से कोई भी स्कार स्पॉट को धीरे धीरे लाइटन करने में ये बहुत ही अच्छा है। अभी इस फेस पैक को आपकी skin में 20 टू 25 मिनट्स के लिए छोड़ दीजिए एंड आफ्टर 25 मिनट्स आप इसको वॉश कर लीजिए। हम लोगों में से बहुत जन ग्रीन टी पीते हैं फॉर आवर वेट लूज, तो आप आपकी रेगुलर ग्रीन टी में थोड़ा सा Orange Peel Powder को मिक्स करके इसको ग्रीन टी के साथ एक साथ भिगो के रख दो फॉर 4 टू 5 मिनट्स के लिए एंड उसके बाद ग्रीन टी बैग को अलग करके इस चाय को छान लीजिए। आप देखना इस चाय से आपको इंस्टेंटली रिफ्रेश फील होगा एंड ये आपकी वेट लॉस प्रोसेस को भी फास्ट कर देता है एंड उसके साथ साथ skin को भी अंदर से ग्लोइंग बनाने में हेल्प करता है because of the vitamin C. सिर्फ विटामिन सी क्यों, इसमें एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, बहुत सारा विटामिन मिनरल्स पाया जाता है जो सिर्फ skin के लिए नहीं ओवरऑल हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है। इस Orange Peel ग्रीन टी आपकी टोनर का भी एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। इस टोनर में विटामिन सी एंड एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में है जो skin के लिए बहुत ही अच्छा है। आप रेगुलर चाय पीने के बाद और पहले थोड़ा सा ग्रीन टी को रख दो एंड इसको रेगुलर फेस वॉश करने के बाद एज ए टोनर आप अप्लाई कर लो। आप चाहते हो तो इसको एक स्प्रे बॉटल में भर के भी रख सकते हो फॉर 1 वीक। अगर आप मिल्की वाइट टीथ पाना चाहते हो तो रेगुलर ब्रश करने के बाद थोड़ा सा Orange Peel Powder को लेके उंगली से आपको आपकी दांतों में मसाज करना है एंड 5 मिनट्स मसाज करने के बाद आप और 5 मिनट्स इसको छोड़ दीजिए एंड उसके बाद माउथ वॉश कर लीजिए। 2 वीक्स तक ऐसे ही रेगुलर करने से आपको एक विजिबल रिजल्ट नज़र आएगा।
तो फ्रेंड्स, आई होप इस वीडियो को देखने के बाद आप भी Orange Peel को फेंकेंगे नहीं एंड इससे ऐसे ही बहुत आसानी से Orange Peel Powder बनाओगे एंड इसको ऐसे ऐसे ही आपकी Beauty Routine में शामिल करोगे। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा एंड अभी तक मेरी चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।